Hi everyone, welcome to study spring. और आज हम लोग क्लास इलेवेंथ के पार्ट टू का जो चैप्टर नंबर सिक्स है जो आपके geography का होगा, इसको डिस्कस करने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट होगा ये सेशन आपके लिए क्योंकि आप इसमें भारत के मिट्टियों के बारे में जानेंगे, भारत की मृदाएं कैसी हैं और वो कहाँ-कहाँ पाई जाती है। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल आपके लिए डेडिकेटली वर्क करती है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं। साथ में सारे प्रीवियस वीडियो जो क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक के हैं आपके, वो सारे को देखिए क्योंकि ये आपको सीरियलाइज वे में आपके नॉलेज को बूस्टअप करने में बहुत हेल्प करेगा। अगर हम लोग इस टॉपिक के ऊपर आए तो ये टॉपिक ही क्लियर करता है कि हम लोग इस चैप्टर में जो है वो mrida के बारे में पढ़ेंगे और टोटली डिपेंडेंट होगा भारत के mrida के ऊपर। तो अगर भूपर्पटी की बात करें हम लोग तो पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग भूपर्पटी होता है और भूपर्पटी का सबसे अहम जो अगर बताएं तो परत जो होता है उसको हम लोग mrida बोलते हैं। और ये डायरेक्टली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमको बेसिक तौर पर वो सारे चीजें अवेलेबल करवाता है, संसाधन के साथ साथ हमारे रहने से लेकर के और खाने तक की चीजों को अवेलेबल करवाता है जो हमारे दैनिक आवश्यकताओं के लिए आवश्यक होता है। तो इसलिए भूपर्पटी सॉरी भूपर्पटी का जो mrida वाला भाग है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो mrida का निर्माण बहुत चीजों से मिलकर के बना होता है। जैसे कि इससे पहले वाले चैप्टर में आपने देखा था जो सिक्स टू आपके टेंथ तक के क्लासेस जब हुए हैं उसमें आप लोगों ने ये चीज क्लियर वे में देखा था कि mrida आखिर बनती कैसे है, इसमें चट्टानों की क्या भूमिका होती है और ये कैसे डिपेंडेंट होते हैं एक दूसरे पर और इसके बनने में कैसे जो है वो आंतरिक बल और बाह्य बल रिस्पॉन्सिबल होता है। बट उसके बाद अगर हम लोग देखें तो mrida शैल जो है वो मालवा और जैव सामग्री का मिश्रण होता है और पृथ्वी की सतह पर ही विकसित होता है, ये दूसरे जगहों पर विकसित नहीं हो सकता है। जैसे कि अगर ये वाला पोर्शन अगर आप देखें तो ये वाला पोर्शन आपका जो है वो क्रोड वाला एरिया होता है। यहाँ पर भी अगर आप देखिएगा तो इस पोर्शन पे आपको mrida नहीं देखने को मिलेगी। ये वाला भाग आपको यहाँ पे या तो गैस दिखाई देगा या फिर आपको कुछ तरल भाग दिखाई देंगे। तो ये अलग अलग चीजें हैं। ये जब भी आपको दिखाई देगा mrida तो ऊपरी भाग पे दिखाई देता है। और mrida के निर्माण को प्रभावित करने वाले जो कारक है उसमें उच्चावच और जलवायु, वनस्पति और अन्य जीव के रूप इसमें विभिन्न तरीके से जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जो mrida के निर्माण में अहम भूमिका निभाते हैं। जैसे कि आप के, केचुआ का बात करें, ये भी mrida निर्माण में और mrida के क्षरण में और साथ साथ अपरदन में अपनी भूमिका निभाते हैं। तो ये सारी चीजें हैं। इसके बाद अगर हम लोग देखें इस टॉपिक में जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स है उसको, तो यदि आप भूमि पर एक गड्ढा खोद देंगे, कुछ इस तरीके से एक गड्ढा को खोदिएगा, तो वहां हमें mrida की तीन परत दिखाई देगी। आप इसको वन, टू और थ्री भाग में इस तरीके से डिवाइड कर लीजिए। और क संतर सबसे ऊपरी खंड होती है। इसके बाद जहाँ पे पौधे और पौधे का वृद्धि होता है, विकास होता है। फिर बी वाला जो एरिया आता है वो आपका जो है वो क्या करता है कि ख वाला जो एरिया है वो ग संस्तर के बीच संक्रमण खंड होता है, जिसे नीचे व ऊपर दोनों पदार्थ प्राप्त करते हैं और कुछ जैव पदार्थ होते हैं, तथापि खनिज पदार्थ का अपक्षय और स्पष्ट नजर आता है। और ग संस्तर की रचना ढीली जनक सामग्री से होती है। यह परत mrida निर्माण की प्रक्रिया में प्रथम अवस्था होती है और अंततः ऊपर की ओर इसे बढ़ती है। परतों की इस अवस्था को mrida परिच्छेदिका बोलते हैं। अब ये वाला पोर्शन जो आपका क वाला भाग होगा, यहाँ पर तो पौधे का विकास होता है, ये mrida वाला भाग है। ख वाला पोर्शन जो होता है ये यहाँ पे आपको कुछ चीजें जो है वो कठोर मात्रा में दिखाई देगी और इस वाले ग वाले पोर्शन में आपको जो है वो चीज नरम या फिर तरलीय पदार्थ में दिखाई देगा आपको। ये चीजें लास्ट तक आपके क्रोट तक जाते हुए आपको जो है वो देखने को मिल जाएगा। ये चीजें बोलते हैं। और इस सीरियलाइज वे को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग mrida परिच्छेदिका बोलते हैं। mrida के वर्गीकरण की अगर हम लोग बात करें तो भारत में विभिन्न प्रकार के उच्चावच पाए जाते हैं। जलवायु अलग-अलग तरीके की है, भू आकृति अलग तरीके की है, तो ये डायरेक्टली जो है वो इम्पैक्ट डालते हैं mrida के निर्माण पे। तो इस तर-, कारण mrida के भी अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरीके के होते हैं, उसी को डिस्कस करेंगे। बट प्राचीन काल में एकदम बिल्कुल एंशिएंट समय में हुआ क्या था कि mrida को दो भागों में बांट दिया गया हुआ था। एक उर्वरा उपजाऊ जो mrida होती थी उसको हम लोग उर्वर बोलते थे, और दूसरा ऊसर जो होता था जिसको अनुर्वरक बोला जाता था। बट इसके बाद 1956 में क्या हुआ कि mrida सर्वेक्षण विभाग का स्थापना किया गया और उसने क्या किया था कि दामोदर घाटी जैसे कुछ चुने हुए स्थानों में जो है वो mrida के ऊपर एक शोध किया और उसके हिसाब से जो mrida को बांटा गया हुआ है वो कुछ इस तरीके से आठ भागों में बांटा गया है। और इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर के पहले तो क्लियर कीजिए और हम इसको धीरे-धीरे एक-एक करके डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद आप देखिएगा कि जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स आते हैं इसमें, वो सबसे पहले स्टार्ट होता है जलोढ़ mrida से। तो जलोढ़ mrida उत्तरी मैदान और नदियों, नदी घाटियों के विस्तृत भागों में पाई जाती है। अब ये वाला पोर्शन आपका हिमालय है और यहाँ पर आपको उत्तरी मैदान दिखाई देगा, यहाँ पर आपको जलोढ़ mrida दिखाई देती है। ये वाला पोर्शन जो है वो सबसे ज्यादा उपजाऊ होता है, इसलिए यहाँ पर जनसंख्या घनत्व भी बहुत ज्यादा होता है। क्लियर है यहाँ की बातें। और ये जो mrida है जलोढ़ mrida, ये देश की अगर पूरे देश में 100% मिट्टी है तो 40% मिट्टी जो है केवल जलोढ़ mrida आपको देखने को मिलेगी।
इसमें, इस मृदा की खासियत क्या होती है कि इसमें पोटास की मात्रा अधिक होती है और फास्फोरस की मात्रा कम होती है। और इसी जलोढ़ मृदा में दो तरीके की और मृदाएँ होती है, खादर और दूसरा बांगर। खादर वाला जो होता है ये आपका बहुत उपजाऊ मिट्टी होता है और बांगर जो होता है इसमें ईंट कट पत्थर पाए जाते हैं, इसलिए ये उपजाऊ नहीं होता है। बाकी स्क्रीनशॉट कीजिएगा इसका और यहाँ से आप मिला लीजिए कि आपके यहाँ किस तरीके की मृदाएँ होती है। जैसे मेरे यहाँ की अगर हम बात करें तो ये वाला पोर्शन जलोढ़ है और मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ पर इस तरीके से जलोढ़ मृदाएँ दिखाता है। और ये वाला हमारा उत्तरी मैदान वाला एरिया जो है, हम हम जिस जगह पे रहते हैं वहाँ पे जलोढ़ मृदा है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए इस मैप को देख करके कि आपके यहाँ किस तरीके की मृदाएँ पाई जाती है। इसके बाद अगर हम लोग जलोढ़ मृदा की बात करें तो इसका रंग जो होता है वो हल्के धूसर और राख धूसर जैसा होता है। जैसे कि आप जब लकड़ी को जलाते हैं तो लकड़ी को जलाते हैं तो उसका जो वो जो राख निकलता है उस तरीके का ये मृदा होता है। बिल्कुल काली मृदा इसको नहीं बोला जाता है, इसको धूसर बोला जाता है। काली मृदा के ऊपर अगर आए हम लोग तो काली मृदा दक्कन के पठार के अधिकतर भागों में पाई जाती है। और ये जो एरिया है आपके, ये महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु वाला भाग है। और इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या होती है कि ये जो है वो उत्तर पश्चिमी भागों में और साथ में आपके दक्कन के पठार वाले एरिया में, गोदावरी और कृष्णा नदी के ऊपर वाले भागों में ये आपको देखने को मिल जाएगी। और इस मृदाओं को रेगर या कपासी काली मिट्टी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर कपास की उत्पादन जो है वो सबसे ज्यादा होती है इस मृदा पर। और भी देखें इस मृदा की अगर खासियत हम लोग तो नमी के धीमे अवशोषण और नमी के क्षय की इस विशेषता के कारण काली मृदा में लंबी अवधि तक नमी बनी रहती है। और ये जो नमी होती है ये आपको बताएं हम तो फसलों के वृद्धि में बहुत अहम भूमिका निभाती है, अगर जिस जगह पे बरसात नहीं होती है उस जगह पे। इसके बाद अगर रासायनिक दृष्टि से आप देखिएगा तो इस मिट्टी में आपको चूने, लौह, मैग्नीशियम और एल्यूमिना के तत्व काफी विकसित मात्रा में देखने को मिल जाएगा। और इस मिट्टी में जो है वो फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव पदार्थों की कमी होती है, इसलिए काली मिट्टी में जो है जब खेती की जाती है तो यहाँ पर यूरिया, ठीक है, यूरिया का यूज किया जाता है क्योंकि नाइट्रोजन की कमी होती है। और 46 परसेंटाइल वाला जो यूरिया होता है वो यहाँ पे दिया जाता है। काली और पीली मृदा की अगर बात करें हम लोग तो लाल मिट्टी का विकास जो है वो आपके दक्कन के पठार और पूर्वी तथा दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है। ये लाल मिट्टी है और इस लाल मिट्टी का रंग जो है वो कायांतरित चट्टानों में लोहे के व्यापक विसरण के कारण होता है। तो लाल मृदा का जो रंग लाल होता है वो किसके कारण होता है? तो लोहे के कारण होता है। लेटराइट मिट्टी की अगर बात करें तो लेटराइट एक लैटिन शब्द लेटर से मिलकर बना हुआ है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ईंट, ठीक है। तो लेटराइट मृदा उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती है और ये उष्णकटिबंधीय वर्षा के कारण उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले एरिया में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी और इस मिट्टी में जो है वो लोहे के ऑक्साइड और एल्युमिनियम के यौगिक भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और इन मृदाओं में आपको जो है वो जैव पदार्थ, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम की कमी होती है और लौह ऑक्साइड और पोटेशियम की अधिकता पाई जाती है और ये मिट्टी बहुत ज़्यादा जो है, इन मिट्टी में जो है उपजाऊ के लिए, इस मिट्टी को बनाने के लिए जो है भारी मात्रा में उर्वरक की आवश्यकता होती है, तभी इस जगह पे जो है वो आप क्या कर सकते हैं तो फ़सल को आसानी से उगा सकते हैं। और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल में काजू के पौधे वाली फ़सलों की खेती के लिए लाल लेटराइट मिट्टी की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसको जो है वो इस पौधे को किस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है तो लौ यहाँ पे जो आपको बताया गया है इस तरीके से नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम की बहुत सीमित मात्रा में आवश्यकता होती है, इसलिए ये काजू के खेती के लिए रेलेवेंट होता है। शुष्क mrida की बात करें तो शुष्क mrida का रंग जो है वो किशमिश कलर का होता है और इस ये जो है बिल्कुल बालुई प्रवृत्ति का होता है, भुरभुरे कलर का, भुरभुरे तरीके का होता है और इसमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फॉस्फेट की मात्रा सामान्य मात्रा होती है और नीचे की ओर चूने की मात्रा बढ़ने के कारण कक्कड़ पत्थर मिलते हैं, जिससे ये ज़मीन जो है वो उपजाऊ नहीं होती है। क्लियर है यहाँ की बातें? लवण मृदाओं की बात करें तो ऐसी मृदाओं को ऊसर mrida भी बोलते हैं। लवण mrida में सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है, अतः ये अनुर्वरक होते हैं, इसलिए इसको लवण mrida बोला जाता है। क्योंकि जब पृथ्वी में और आपके mrida में लवण की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो यहाँ पर खेती जो है पॉसिबल नहीं हो पाती है। इसके बाद है पीटमय mrida की बात करें तो यह mrida भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त क्षेत्रों में पाई जाती है, जहाँ वनस्पति की वृद्धि बहुत अच्छी होती है। अतः इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थ वाले mrida इकट्ठे हो जाते हैं और mrida की ह्यूमस की मात्रा बढ़ जाती है। इस जगह पे जैसे कि ये बोला कि जहाँ पे भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता होती है उस जगह पर ये mrida पाई जाती है। और यहाँ पर होता क्या है कि जैव पदार्थ जो होते हैं वो बड़ी मात्रा में इकट्ठे होते हैं और ये जो है ह्यूमस को जो है वो बढ़ा देते हैं, जिस कारण से ऐसे mrida का निर्माण होता है। और ये वाला भाग जो है आपको बिहार के उत्तरी भाग, अरुणाचल और पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र, तमिलनाडु और उड़ीसा में ये देखने को आपको मिल जाएगा। वन mrida की बात करें तो जिस जगह पर जो जगह वनों के लिए उपयुक्त होती है उस mrida को हम लोग वन mrida के नाम से जानते हैं और ये आपको पर्वतीय क्षेत्रों में ज्यादातर देखने को मिलेगी। mrida अवकर्षण की बात करें तो मोटे तौर पर mrida अवकर्षण को mrida की उर्वरता के ह्रास के रूप में परिभाषित किया गया है, जिसको डिप्रिसिएशन बोला जाता है ह्रास को। और इसमें mrida का पोषण स्तर बहुत ज्यादा गिरता जाता है। इसके पीछे जो रीजन होता है, इसमें भू आकृति, पवनों की गति तथा वर्षा की मात्रा के अनुसार एक स्थान से दूसरे स्थान पर भिन्नता के कारण भी ये चीज होते हैं। इसके साथ ही मानव का हस्तक्षेप भी इसके लिए डायरेक्टली जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। mrida अपरदन की बात करें तो mrida का आवरण का विनाश हो जाना, जैसे मृदा अगर इस तरीके से है और इसका दो लेयर अगर खत्म हो गया तो इसको हम लोग मृदा का अपरदन बोलेंगे। और यही चीज जो है वो हमारे यहाँ मिट्टियों के अनुपजाऊ होने के पीछे एक अहम भूमिका निभाती है। इसमें मानवों की भी भूमिका है, क्योंकि मानव जिस तरीके से मृदा के अपरदन में अपनी भूमिका निभा रहे हैं वो अगर आप बोले तो आपके पृथ्वी के साथ साथ पूरे ग्लोबल लेवल के लिए ये डेंजरस सिचुएशन है, क्योंकि आप जिस तरीके से अपने जनसंख्या को बढ़ाते हैं और पौधे को काटते हैं, ये उसके जो है वो अपरदन में भूमिका निभाता है अपनी। और अगर देखें आप लोग तो मृदा अपरदन के लिए जल, पवन और कहीं-कहीं पे मानवों का इंटरवेंस भी जो है वो मृदा अपरदन में भूमिका निभाता है। ये चीजें आपको यहाँ पर बताने की कोशिश की गई हुई थी। मृदा संरक्षण भी बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर मृदा को आप संरक्षित नहीं करेंगे तो आने वाले समय में ना आपको पर्याप्त मात्रा में भोजन मिलेगा और ना ही आपकी अर्थव्यवस्था सुदृढ़ हो पाएगी, क्योंकि हमारा जो देश है वो कृषि प्रधान देश है और इस देश में जब कृषि ही अच्छे तरीके से नहीं होगी तो शायद आपकी अर्थव्यवस्था कभी बढ़िया नहीं हो सकती है और फिर आपका जीवन स्तर इतना ज़्यादा गिर जाएगा कि आपका जो है वो पर कैपिटा इनकम जो होगा वो भी आपका बिल्कुल रद्दी के भाव में चला जाएगा। और ये चीज़ें आपको इसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी कि हम अपने मृदा संरक्षण में और साथ में इन्वायरमेंट के लिए किस तरीके के स्टेप ले रहे हैं, ये इम्पोर्टेंट है। और यही चीज़ आपको इस चैप्टर से बताने की कोशिश की गई थी। तो ये था आपका क्लास इलेवेंथ के geography का जो है पार्ट टू का चैप्टर नंबर सिक्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जिसमें हम लोगों ने भारत के मृदा के बारे में पढ़ा। मिलते हैं फिर से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.